नमस्कार दोस्तों, जै माता दी, स्वागित थे आप सभी खा हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों भगवान शनीदेव के आशिरवाद से कल सुबह साड़े आठ बजे से अचानक चमक उठेगा इस राशी का भाग्य मिलेंगी अनेक प्रकार की बड़ी-बड़ी खुश खबरियां जी हाँ दोस्तों, भगवान शनीदेव अब 12 राशियों में से कुछ राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गए हैं जिससे अब इन राशी वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और इन राशी वालों को मिलने वाली है भगवान शनीदेव के आशिरवाद से खुशियां ही खुशियां जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा और भागेशाली राशियां ये कौन कौन सी है जिनका भागे भगवान शनीदेव के आशिरवाद से कल सुबह साड़े आड़ बजे से चमकने वाला है इन राशी वालों को मिलने वाली है बहुत बड़ी खुश खबरी इस वीडियो में आपको उन खुश नसीब और भागेशाली राश्यों के बारे में हम बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्यूंकि ये वीडियो इन राशी वालों के दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले भगवान शनीदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट बॉक्स में जै शनीदेव जरूर लिखें जिससे भगवान शनीदेव का आशिरवात आपको सीधे प्राप्त हो सकें और साथी साथ अगर ज्यानवर्दक जानकारी आप लोग तक पहुंच सकें और जादा से जादा वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें तो बात करते हैं उन खुशनसीब और भागेशाली राशियों के बारे में जिनका भाग्य भगवान शनीदेव के आशिरवात से कल सुबह साड़े चलिए शुरू करते हैं। इनकी चाल से सीधा हमारे सामानी जीवन पर असर पड़ता है। वही यदि बात करें शनीदेव की तो भगवान शनीदेव सुर्य के पुत्र हैं और इनकी माता का नाम छाया है। हम सभी जानते हैं कि शनीदेव को सभी देवताओं में सबसे अधिक कुरूर सुभाव का माना गया है। लेकिन इस बात का मतलब ये तो नहीं है कि शनीदेव किसी पर भी बिना सोचे समझे खुपित हो जाए या फिर उसे दंडित करने लगे। शनीदेव किसी को भी बिना उसकी किसी गलती या पाप के बिना दंडित नहीं करते। यही कारण है कि उन्हें जगत के न्यायदीश के नाम से जाना जाता है जिस व्यक्ति पर भगवान शनीदेव की कृपा होती है उसके जीवन में सब कुछ अच्छा ही होता है वैसे तो शनीदेव का नाम सुनते ही सब कांपने लगते हैं लेकिन इनकी एक खासियत यह है कि अगर किसी शक्स के उपर महरबान हो जाएं तो उनकी किस्मत बदलने में जरा भी देर नहीं लगती शनीदेव का प्रकोब जितना जादा पड़ता है उससे जादा लोगों को वो खुशियां देते हैं जी हाँ आप सभी लोग शनीदेव को सिर्फ प्रकोब बरसाने वाले ही समझते होंगे लेकिन इनकी महीमा को कोई नहीं समझ पाया है आपको बता दें कि शनीदेव जब अपनी चाल बदलते हैं तो वो राशियों के अनुसार किसी पर बारी पढ़ते हैं तो किसी पर महरबान होते हैं इसी क्रम में अब भगवान शनीदेव बारा राशियों में से कुछ राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गए हैं यू समझ लीजे कि भगवान शनीदेव ने अब इन राशी वालों की पुकार सुन ली है जिसकी वज़े से अब इन राशी वालों के जीवन का सबसे अच्छा समय शुरू होने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव के आशिरवाद से अब इन राशी वालों के जीवन में होने वाली है खुशियां ही खुशियां यूं खहें कि भग्वान शनीदेव के आशिरवाद से अब इन राशी वालों की किसमत चमकने वाली है दोस्तों फिर देर किस बात की तो आइए जान लेते हैं वे भागिशाली राशियां कौन-कौन सी है जिन पर भगवान शनीदेव की कृपा होने वाली है और इन राशी वालों के जीवन में आने वाली है अब खुशियां ही खुशियां जी हाँ दोस्तों जिन खुशनसीब भागिशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं उन खुशनसीब और भागिशाली राशियों में से जो पहली राशी है वो राशी है मकर राशी मकर राशी वालों को बता दें कि आपके उपर भवान शनीदेव की अपार क्रिपाजिष्टी बनी रहेगी जिसे इन्हें धनलाब प्राप्त होने की संभावना है आपको बता दें इस राशी के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में व्रिधी होगी जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरकी मिलेगी जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाते हैं या पढ़ाई करना चाते हैं उन लोगों को विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है साथ ही साथ इस राशी के लोगों की आय मिवरिदी होगी जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में जादा मुनाफ़ा होने की संभावना बनी हुई है आप अपनी सभी कार्य को सफलता पूर्वक पूरा करेंगे भगवान शनी देव की विशेश क्रिपा मकर राशी वालों आपके उपर बन रही है जिससे आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और आपको अपनी जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशिया ही खुशिया अब आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों अगली राशी है मेश राशी मेश राशी वालों को बता दे भगवान शनी देव की क्रिपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अब अच्छा आने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान शनी देव आपके उपर बेहत प्रसन है आपके मान सम्मान और प् वाले हैं उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपनी जीवन में आगे बढ़ेंगे आपको बता दे आपके रुके हुए कारे अब समय पर पूरे होने लगेंगे आपको बता दे जो भी कारे अब शुरू करना चाहते थे उस कारे में आपको सफलता प्राप्त होगी जी हां द आपके घर परिवार में खुश्टुमा माहोल रहेगा, साथी साथ आपके कारोबार में व्रिदी होगी, सामाजिक शेत्रों में सफलता प्राप्त होगी, अचानक से धनलाब प्राप्ती की आपके लिए संभावना बन रही है, साथी साथ यदि आप नया वाहन या मकान वालों आपके उपर बन रही है, समय अब आपके पक्ष में है, समय का आप भरपूर लाब उठाएं, समय को अपने हाथ से जाने ना दे, जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है, वो है व्रिशब राशी, व्रिशब राशी वालों को बता दे भगवान शनी देव के आशिरवात से आपको बहुत जल्द कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे हैं, दोस्तों आपके द्वारा की गई महिन मेहनत का अब आपको फायदा प्राप्त होगा, आपको बता दी भगवान शनी देव की क्रिपा से आपकी आर्थिक सिती पहले से बह सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, मेश राशी वालों आपको अपने जीवन साथी और परिवार का पूरा सयोग प्राप्त होगा, आपकी मदुरवानी की वज़से आपके सभी कार्य पूरे होंगे, भगवान शनी देव जी की विशेश क्रिपा आपके उपर बनी हु पूरे होंगे, आपको बता दे, भगवान शनी देव की विशेश क्रिपा आप मेश राशी वालों आपके उपर बन रही है, आप दिन दुगनी और राज चौगनी तरक्की करेंगे, और आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे, आप अपनी सफलताओं की अब जंडे ग बता दे, भगवान शनी देव की विशेश क्रिपा आपके उपर बनी हुई है, कन्या राशी वालों आपको बता दे, ना केवल आपको धन लाब होगा, बलकि आपके व्यापार में खूब व्रिधी भी होगी, इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं, उन्हें नौकरी मे भगवान शनीदेव की विशेश कृपा कन्याराशी वालों आपके उपर बन रही है साथी साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफ़ा होगा धनलाव प्राप्ति के अनेकों अवसर कन्याराशी वालों अब आपको मिलने वाले हैं साथी साथ जो लोग संतान प्राप्ती की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ती का सुख अब मिलने वाला है उनके घर परिवार में खुश्णुमा माहोल रहेगा प्रेम संबंद मजबूत होंगे साथी साथ आपके सभी कार्य सफलता पूरवक पूरे हो जाएंगे समस्त मनो कामनाएं पूरी होंगी और भगवान शनीदेव से अब आपको अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाब धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिससे कन्या राशी वालों आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों इस लिस के वल मान समान मिलेगा बलकि समाज द्वारा आपको काफी तारीफ भी की जाएगी इसके अलावा आप अपने जीवन में ऐसे नए अवसर पाएंगे जिसे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव की क्रिपा आपके उपर बन रह ही है इसके साथी आपको काफी धनलाब भी होगा जब एक तरफ परिवार में खुश्यों का माहुल बना रहेगा वहीं दूसरी तरफ व्यापार में व्रिधी होगी सिंग राशी वालों अब आपको चारों तरफ से लाब ही लाब मिलने वाला है भगवान शनीदेव की क्रि पासे अब आपके लिए धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी इसके साथी आपके घर परिवार में खुश्यों का माहुल रहेगा जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखत में आपको अपार खुश्यों की प्राप्ति होगी जिससे आपका जीवन बदल जाएगा कहना गलत नहीं होगा सिंग राशी वालों भगवान शनीदेव के आशिर्वात से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में हैं जीहां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राश का आपको फल मिलने वाला है आपको बता दे जो आपने मैनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा जिससे आपकी खुश्यों का ठिकाना नहीं रहेगा आपको बता दे आपके रुके हुए कारे भगवान शनीदेव की आशीर्वात से अब समय पर पूरे होंगे आपक शनीदेव की क्रिपा से आपकी धन समंदित सभी परेशानिया मुश्किले अब दूर हो जाएंगे और आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे धन में खुब वृदिग होगी और अनेक प्रका के लाभ धनलाभ और बड़ी-बड़ी सफलताएं अब के साथ वेतनवर्दी के भी योग बन रहे हैं आपको बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से धनु राशी वालों आपके जीवन की समस्त परेशानियों का अब अंत होगा और आपके जीवन में मिलने वाली है आप अपार खुश्यां ही खुश्यां जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है कुम्ब राशी कुम्ब राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपके जीवन में अब खुश्यों का बंडार आने वाला है जी हां दोस्तों भगवान शनीदेव आपके जो भी मेहनत की है उस मेहनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है साथिसा जो भी आपके रुके हुए कार्य है वे कार्य अब सफलता पूरक पूर्ण होंगे और साथिसा जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब मिलेगा उनका व्यापार दिन, दुगना, राद, चोगना तरकी करेगा उनको हर तरफ से अब लाब ही लाब मिलेगा कुम्ब राशी वालों अब आपके जीवन में चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां आने वाली है भगवान शनीदेव आपके उपर बेहत प्रसन है साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन और वेतनवर्दी के योग बन रहे हैं साथी साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मन्चाही नौकरी भी मिलेगी साथ ही साथ आपको बता दे यदि आपका कोई पैसा रुका हुआ है वो पैसा भी आपको जल्दी ही वापस मिलेगा आपके व्यापार में जो भी रुकावटे आ रही है वे रुकावटे खतम होगी और आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां होगी कुम्ब राशी वालों आप अपनी जीवन में एक नई कुशी का एसास करेंगे भगवान शनीदेव की विशेश कृपा आपके उपर कुम्ब राशी वालों बन रही है समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में हैं इस समय का भरपूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है मिथुन राशी मिथुन राशी वालों आपको बता दे भगवान शनीदेव की विशेश कृपा आपके उपर बन रही है आपको आने वाले समय में अब आय और नौकरी में पदोनती मिलेगी व्यापार में अचानक लाब मिलेगा और आर्थिक सिती मजबूत होगी सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे परिवार में शांतिव आनंद का बातावरन रहेगा आपको कोई बड़ी खुशकबरी मिल सकती है भगवान शनी देव की क्रेपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे व्यावसाय में अचानक लाब होगा और आकस्मक धनलाब प्राप्ति के लिए आपको अनेक योग आपके लिए बन रहे हैं भगवान शनी देव की क्रिपा से ही मितुन राशी वालों आपके जीवन में अपार खुश्यों की प्राप्ति होने वाली है जिससे आपके जीवन में होगी खुश्यां ही खुश्यां साथी सा जो लोग नया वाहन या मकान खरीदनी को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना आपकी अविश्य सफल होने वाली है संतान प्राप्ति का भी सुख मिथुन राशी वालों अब आपको मिलने वाला है जिसे घर परिवार में होंगी खुशियां ही खुशियां ये कहना गलत नहीं होगा मिथुन राशी वालों भगवान शनीदेव के आशीरवात से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में रहने वाला है समय का भरपूर लाग उठाएं और समय को हाथ से ना जाने दें जी हां दोस्तों ये है वे खुशनसीब और भागशाली राशियां जिनको भगवान शनीदेव के आशीरवात से अब अपार खुशियों की प्राप्ती होने वाली है इन राशी वालों के जीवन में होगी अब खुशियां ही खुशियां भगवान शनीदेव के आशिरवाद से इन राशी वालों को अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों भगवान शनी देव का अशिर्वात आप सभी को प्राप्त हो आपसे अनुरोध हैं आप कमेंट बॉक्स में सची दिल से जै शनी देव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें